नमस्कार दोस्तों मेरे नाम में विवाल सिंग बालाजिश्च देटा में आपका स्वागत है वी टी सी डी एलेड सेकेंड समिश्टर के लिए जैसे के इंपोर्टेंट वन लाइन मेरातन के रूप में करा रहे हैं तो उसके अंतर का समार जो सोशल साइंस सब्जेक्ट है समा आप जाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं पहला प्रसंद कहा रहा है कि उभोगता विवाद प्रतितोस अभिक्रण के कितने प्रकार होते हैं तो आप कहेंगे जिला फोरम राज आयोग और राश्ट्य आयोग ये तीन प्रकार जो है वो होते हैं याद रखने वाली चीज है याद रखेगा अगला है उभोगता अपनी सिकायते कहां पर कर सकते हैं तो भोगता अपनी सिकायते उभोगता सनलच्षड अधिनियम के तहत जो इस्तापित विसेश नयायले हैं उनमें कर सकते हैं कहां कर सकते हैं उभोगता अपनी सिकायत उभोगता सनलच्षड जो अ निन अपर देने कारे कर कारेकर ने आप उसका उभ्होग करने का उप्राइब तो आप उभ्होगता ही कह लाएंगे और माल का उभ्होगता आप जानते ही हैं नॉरमाल दुपांदार के अपसे समझ सकते हैं अगला है क्रसी के चेत्र में क्रांती की सुरुवात कब से हुई तो 1960 से जो है वो हुई और मुखे तोर पर आप क्या कहेंगे कि असल में करसी के चेत्र में क्रांती की सुरुवात जो है वो हरित क्रांती के समय से जो है वो हुई है तो हरित क्रांती भी लिखेंगे तो भी आपका विल्कुल सही लोगा अगला ये वर्तमान में भारती राश्टी आय में क्रसी का योगदान जो है वो कितना है तो 35 प्रतिसत जो है वो है ये तो आपका जो परसंटेज है ये पहले के हिसाब से लिखा गया है पर वर्तमान में आप देखेंगे तो कापी घड़ गया है अगर 2019 वीस जो आपक का मोटे अनाच दालें ये सभी आपकी खादाने वस्ते हो जाएंगे अगला हरित्परांटी का प्रमुक्ष दोस्त क्या है तो कुछ फसलों तक ही सीमित होना ये इसके दोस्त में आप लिख सकते हैं अगला प्रस्न है कि मुद्रा का अर्थ क्या होता है तो मुद्रा में सब वस्तुएं सामिल हैं जो किसी भी समय एवं किस्तान पर बिना संदेह और बिना किसी जाच के अन्य वस्तुओं और सेवाओं को खरीदने और व्यापारिक दायत्मों को चुकाने के साथम के रूप में प्रचलेते हैं बहुत यह अच्छी डेफिनेशन लिखी है बाकि आप नौर्मल तो मुद्रा जानते हैं आपको कोई भी चीछ चाहिए तो आप उसके बदले में दूसरी मुद्रा दे रहे हैं उसके बदले आपको सवस्तु प्राप्त हो रही है तो वह सारी चीज़े आपकी एक टेकनिकल लैंग्वेज नहीं होगी इस टाइप से आप अग्या पत्र होता है जिसका लिखने वाला बैंक अपनी अन्य साखा को आदेज बिताए कि उसमें लिखित धम्राशी है उसका उसमें लिखित वेश्टी साखा संसा को मागने पर भुखतान करें अब आपकी जो प्राइवेट कॉलेज की फीस है उसमें भी देखे बैंक द और फीस आप उन्डी ऋसमें लिखित व को आज्वेंग को ए उसको जाएका उन्डी अगला है ग्रेसम का नियम बता ही यह बहुत भूच़ा जाता है तो आप कहेंगे बुरी मुद्रा अच्छी मुद्रा को चलन से बाहर कर देती है यह आपका ग्रेसम का नियम था अगला है मुद्रा स्वीती कितने प्रकार की होती है तो आप कहेंगे दो प्रकार की आंसिक मुद्रा स्वीती और फूल मुद्रा स्वीती तो दो टाइप से जो है आपकी होती है अगला है मुद्रा जो है उसका अब मुल्यन क्या होता है तो जब विधेशी मुद्राओं में देश की मुद्रा का मुल्यन कम हो जाता है तम इसे मुढ्टरा मूग्याएं कहते हैं जैसे कि बंड डॉलर जो है आपकी क्या यानि कि रूपए में अगर बात करें कि ज़द धिर थिडिपे कम होने लगता है बंड दॉलर की वैलू कम होने का मतलब नहीं है कहने का मतलब है कि देश की जो मुढ्रा है उसका मूले अगर एक डॉलर जो है इसकी वैल्यू अगर आप कहें मान को चलिए सतर रुपए के बराबर है इस समय ठीक है और अगर ये सतर से कम होता है तब वो अच्छा के लिए माना जाएगा पर ये सतर से और बढ़ेगा यानि कि ये पहुंच जाएगा 80 रुपए के बरा जो गया बैन राफ है प्रतिग्या पत्र फंडी विनमय विपत्र ये सभी हो जाएंगे अगला है ऑद्ट्वगी करण क्या होता है तो अध्योंगी करण वह प्रक्रिया है जिसमें उत्द्वगों का नियमित और क्रमिक विकास होता रहता है और धीर धीर उसमें नभीनता और आजवनिक्सा का समावेक्पी जो होता रहता है। अगला है कुटी रूथ द्योग क्या होता है। वाउंत द्योग जो पूण रूप से या मुख्छ रूप से परिवार के सवतिस्निय — तुम्हइちゃा से या थो पूणstein का Duch आगला है लगूत द्योग को समझाइए तो लगूत द्योग में उन सब कारखानों की काईओं को सामिल किया जाता है जिसमें एक करोड तक की पुन्जी जो है उसका मसीनों तता से अंत्रों में निवेश हुआ हो परन्तु कुटीर उद्योग में बहुत छोटे लेबल पर जो है उद्योग की बात की जाएए यानिकि मुख्योग से परिवार के सदस्यों की सहायता से ही जो उद्योग आप चलाते हैं अगला है अती लोग लगुद्योग क्या होता है तो वह उद्योग इसमें 25 लाग तक की पुंजी का निवेश होता है यानिकी लगुद्योग का चोटा रूप तो आप कहेंगे यह आपका अती लगुद्योग में आता है सारी चीजे कंपैरिजन करते हुए याद करिएगा सम तीर और लगुद्योग में वह बना रहे हैं जैसे की मिठी के दिये और वही अभी आप मॉल में चले जाए तो वहाँ पर बने बना एकदम चमकते हुए रंग भी रंगे दिये मिलने तो क्या है बड़े उद्योगों से प्रत्योगिता जो है वो बड़ा मैटर करता है वो कि अधिकार किसि निरंकुस्ता पर रोब लगाते हैं तो सरकार की जो निरंकुस्ता और होँए उस पर रोब लगाने कारे करते हैं मौलिक अधिकार अगला है सल्तनाच युग में चर्षा सब्द किस्से संबंदी था 2015 में पूछा गया था तो सिचाई के लिए प्रियोग की जाने वाली चमडे की बाल्टी को जाना जाता था सल्तनाच युग में चर्षा नाम से 2015 में पूछा गया था गुलाम का अंतिम सासर तो यहां पर लिखा हुआ है कैकुबाद और कहीं कहीं क्या होता है इसी की जगा आपको दूसरे नाम देखने को मिलता है वो नाम है शमसुद्दीन क्यूमर्स का जो समय था वो था 1257 से 1290 तक और 1290 तक आपका गुलाम मर्स चला भी था परन्तु क्या है कहीं कहीं 1290 को ही आपको शमसुद्दीन क्यूमर्स का नाम देखने को मिलता है यह वो नाम देखने को मिलता है तो आप और और दोनों में से नाम अगर वल-niner में पूछ रहे तो कोई भी लिख सकते हैं दोनों ही अपनी जगा सही है अगला है मंगोल आक्रमर से भारत जो है उसकी उत्तर पस्यम सीमाओं को सुरक्षित रखने के लिए बलवन ने कौन से कारी किये तो उसने अपने बेटे मुहम्मद खान को जो है वो लड़ने के लिए भेजा 2015 में प्रस्ण आया था अगला है 2015 में कि दिल्ली के अधिकान सुल्तानों दारा खलीफा के पद को समभावित करने का बात्क्रिक लक्ष क्या था तो सुल्तान खुद को खुदा का प्रतीक जो है वो समझते थे हैं कि अगला ये वाला प्रस्ण मैंने आपसे पूछा था पिछले वाले पार्ट में और ताहता आगले वाले पार्ट में इसका अंसर देखेंगे सल्तनत काहल में तूतिये हिंदियानी की भारत का तोता क्यों पादी मिली थी किसको मिली थी अमीर खुसरों को जो है वो मिली य यह आपका important question है ध्यान रखेगा बहुत से competitive level में भी पूछा जाता है इसके लिए वीडियो पसंद आ रहा हो तो सभी लोग वीडियो को लाइक भी अवश्य कर दीजेगा आपके के लिए हां सारी महनद की जारी तो आपका एक लाइक लाइक दो वीडियो पर बनता ही बात करत हैं अगले प्रसंद की कि सीवाजी के समय सरसुबयदार किसे कहा गया था 2015 में आया था तो किसी चेत्व सेज्आ प्रतिनिदी या सेना पती जाता whole शुबदार क्या है तो 6-14 वर्स के बच्चों के लिए अनिवार और निकुल सिच्छा यह तो बहुत इजी प्रसन है आपको पतावश्य होगा अगला है समवर्ती सूची किसे कहते हैं तो जिसमें केंद्र और राज दोनों के विसे में कानून बनाए गए हैं वो आपका समवर्ती सूची में आता है और यह भी प्रसन पूछा जाता है कि समवर्ती सूची जो है इसमें कुल कितने विसे हैं तो कुल इसमें 52 विसे हैं आपकी केंद्र संग सूची समवर्ती सूची और राज सूची यह तीन टाइप जो है वो होते हैं जान लखेगा तीनों अगला प्रसन देखते क्योंती चट्टाने आगने आवसाधी रुपांत्री तीन प्रकार की स्वेज नहर को जोड़ती है तो लाल सागर और भूमत दिसागर को एक चोटी सी एक तरिक होती है स्वाब भूला आप ध्यान लगएगा आपको याद रहेगा यहां पर जो स्वाब है इससे हो जाएगा स मतस्ति प्रदेश में चलने वाली हवाओं को किस नाम से जाना जाता है तो पच्छुआ पवलों के नाम से जाना जाता है बहुत ही अगला है अमेजन तथा जाएरेक खटी के लोगों के मुझे से बुशाए क्या थे तो पसुपालन मतस्तिप्यालन दुख दो उते होगे तो आपके प्रीबेस यह को शंचर लें दोजार बन राखे अगला है आगने सहल के उधार ना तो ग्रेनाइट और बेसार्ट होते हैं मैंने पहले बता है आगने अवसादी रूपांदिर सभी को उधार आपको पता होने चाहिए बावविकल्पी में प्रस्ता आता है वर ला में पूरी से लगवगत तीज किलूमेटर दूर का मुचिदन पर इस सित है यह भी बहुत पूछा जाता है 2016 में पूछा गया था 2015 के आपके प्रस्त्त हो गया है यहां से स्टार्ट हो रहे हैं 2016 अगला है चोलो के सातनकाल में जनपत आता गाहों को क्या कहा जाता था तो 1526 में पानीपत के इब्राहिम लोधी और बावर का मकाबला हुआ था युद में इब्राहिम लोधी हार गया था इब्राहिम लोधी मारा गया था बावर ने लोधी बंस का अंद करके भारत में मुगल बंस की स्थापना जो है वो ही थी यहीं से जो है मुगल बंस की 1528 में फिर चंदेरी चली यानि की चंदेरी कायोद 1528 में घागरा पहन करने की घागरा कायोद यानि की 1529 में सिरियल भी है चारो इद बावर के द्वारा ही लड़े गए थे बावरी इसमें विजड़ी रहा था अगला है मुहमद साहब के पांच से जाकात का अगला है अगला है प्रत्री की भूपरपटी के नीचे अधा इस तर में तीन पढ़ते कौन-कौन सी हैं तीन पढ़ते होती ह में एक आपकी सियाल एक होता है सीमा एक होता है निफेल सेयल को आप लिखेंगे है खिकेंगे एस Bien whether और निफे तो देखेंगे NIFE, अब यहां पर फ़्टा का गौर कीजिए, तो सिलिका, Si जो है से सिलिका, Al जो है से अलुमिनियम, यानि कि इस पहली वाली परत में सिलिका और अलुमिनियम की अधिक्ता के कराने इसका नाम Si परकार यहां पर देखेंगे, सीमा तो यहां पर भ अगला देखते हैं, आगने सायल की विसेस्ताइं लिखिये, तो यह चट्टाने जीर जन्तु और वरंस्पती रही थे हैं, रवेदार चट्टाने हैं, कठोर और आप आरगम में चट्टाने हैं, इन चट्टानों में परते नहीं होती है, तो जाब 16 में आपका आया था, च लिख्ता के आकार के अचार में बहुत बृद्टा देखने को मिलती है, बालु पास्टूप का निर्मार तुस्प और अर्थ सुप भागों के अलावा, सागर्थ रवागों में धीलों के रे तीले, रे तीले जो प्रदेश हैं, उनसे प्रभाइट होकर उन्ने वाली वाल सब्सक्राइन आपकी में इंपोर्टेंट है यह आपको दिमाग में रखना है कि पावंद आरा रेद और वालु के निस्टेप से निर्मिन तीलों को बालु पास्तूप कहते हैं वाकि आगे इसको समझ के आप लिख सकते हैं अगला सूरित आप किसे कहते हैं प्रफी की सता प और रूस के जो टुंडरा प्रदेश हैं और साइबेरिया है इसमें ब्लिजर्ड का इस्थानी नाम पुर्गा और बुरान है यह नाम ज्यान लखेगा और यह भी ज्यान लखेगा देखे 2016 में ऐसे ऐसे कटिन-कटिन प्रस्न पूछे गए थे पूरा पोर्स पढ़ेंगे तो आपको यह कहीं भी दूर दूर तक नहीं देखने को मिलेगा इसलिए मैं कहा रहा हूं कि प्रिवियस यह आपके बहुत इंपोर्टेंट होते हैं उससे पता चलता है अंदादा लगता है कैसे कैसे प्रस्न पूछे गए हैं कैसे पूछे जाग सकते हैं अगला है सभदा अपना सभधान होता है भारत अभी अपना सभधान है जिसे निर्वांतिरी सभा ने तयार किया है कैबिनेट मिसन योजना जोईस के अनुसार जुलाई प्रश्टर जो कि आपके भारत के पहले राष्ट पती भी है उनको सभधान सभा का इस प्रश्टर जो कि भारत के पहले प्रधान मंत्री थे उनके दौरा 13 दिसम्बर इसको प्रस्तों किया गया था तो यह जितने भी इसमें इंपॉर्डब्र पॉइंट आए इनको ध्यान रखेगा और को प्रस्ष्टर में जो पूछा गया थो होते हैं अब आपनृत निर्पेश से आप क्या समझते हैं तो आप कहेंगे पंत निर्पेच राज्य उस राज्य को कहते हैं जिसमें राज्य की निगाह में सभी पंत पंत हो कहते हैं धर्म को वो समान होते हैं वो अपका होता है पंत निर्पेच राज्य जब पंत निर्पेच भी आप कह सते हैं कालिदास के दो गृंटों के नाम पेपर हुआ था इसके प्राइब मैंने गुप्तकालिण चित्रकला के दो केंदर तो मतुरा सारनाथ पठली पूत्र तीन लिखे कोई दो याद रख्एगा, दो यहाँपर पूछेगा है वग्ण में Бाकी पूछे कितने भी जाद करते हैं विजेशी उठ्थी का सित्धान बाकिया पड़ सकते हैं इसी प्रकार अगनी कुंड का सित्धान जो है ये कुछ विद्यानों ने प्रत्वी राजरास होज़े है उसके आधार पर इस सित्धान का प्रतिवादन किया था जिसमें आप देखेंगे प्रतिहार, परमार, चालु अगनिवादी कहलाते हैं जाते हैं उसे संबंदित अन्य प्रमार से इनका संबंद शत्री कुल से इस पर्ष्ट होता है राजपुतों कि उत्पत्थी का सित्धान एतिहासिक द्रश्टी से तो आप उचित बिल्कुल नहीं कह सकते हैं परमान निता है तो गुमानी जा रही पढ़ लीजेगा आप इस टाइप के छोटी-छोटी जो कुश्चन होते हैं वीद गोबिंद बहुत बूची जाती है महती मैं थोड़ो जैदेव जो है किसकी प्रसित रचना है तो जैदेव की वो रचना है अगला एक हजुराहों मंद्री का निर्मालकिन राजाओं ने क कर आया था वक्तिकालिन दो संतों के नाम तो रामानुजाचार रामानंद गुरु नाना कबीर यहां पर चार लिखें हुए को भी आफ्याद रख सकते हैं जलवायू का अर्टिस पश्क कीजिए जलवायू किसी बड़े इलागे का ओसत मौसम होता है एक लंबे समय से बना पर वसादों का समय लगता है तो अंतर भी पूचा जाए तो आप आसानी सकते हैं अगला है भारति सब्दान में कितने अनुख्यत हैं तो कितने हैं टोटल 395 जो है वो अनुख्यत हैं अगला है सवतनता के अधिकार के अंतरगत आने वाली दो सवतनता का उन लेकिए एक अनुख्यत इसके अंतरगत आते हैं पर इसमें भी आपसे दो ही केवल पूचेंगा है तो अनुख्यत 19 लिखा हुआ है इसके अंतरगत छे सवतनता नागरी को पराप्त हैं पहला है सविधान द्वारा प्रतेक व्यक्ति को भासड के रूप में अपने विचार व्यक्त करन और मानुखिति केलिये समधायत्वासण निर्माल कर सकता है देश की सिमॉफ अनतरगत स्वतंता पूरवग एकिस्टान दूसरे स्थान भ्रमल कर सकता है तो यह सभी आपकी u सवतंत्रता में आता है सवतंत्ता के अधिकार में आता है अगला भूसकलंग से कहता पर है तो भूप रश्च्ट जो होता है उस पर सहलों के अप्छह यानि कि तूटने से प्राफ्त पदार्थ बृत्वा कर सब सकती करान धाल की दिशा में किसकना आरहम कर रहते हैं तीवर खड़े ढालों पर अप्छहित पतार्थ होगे आकस्मिक रूफ से कि सकने की जो क्रिया होती है उसे हम भूसकलंग के यानि की लैंड इस लाइडिंग के नाम से जानते हैं अगला भारत भारती है सेना का सरवोच्य सेना पती दो भारत के राश्रपती होते हैं सुरित अता चंद्रमा के वीद परकाल परने लगता है तो इसको चंद्र ग्रहन कहते हैं यह के वल्पूर मासी के दिन होता है यह पूरा मैंने आपको चित्र के माध्यम पिछले पार्ट में बताए था रागे भी लिखा है कि जब चंद्रमा परकाल के उप्छाया से वकर गजरता है त चंद्रमा का कुछ बाग जब दिखाया देता है तो इसे खंड चंद्र करहन के नाम से जानते यह भी खंड चंद्र करन पूछा जा सकता है यह भी ध्यान लखेगा और उपर वाला भी ध्यान लखेगा अगला भारत चीन का युद्ध कभ हुआ तो 1962 में हुआ बारत किस गो में दो बार कोशन पूचा गया 2017 में भी और 2016 का दिती बार में भी अग्राय चंदेलों के प्रसिद नगरो के नाम बुंदेल खंड खजुराहो महोबा अजैगार ये सभी हो जाएंगे राजबूत काल के चार कभियों के नाम प्रत्पी राजरासो हलायुद नय चंद्रसूरी पत्यम गुपत ये सभी हो जाएंगे भोच प्रबंद किसकी रचना है तो वलाल की है प्रयाक्तरस्थी यहां पर देखे 2017 के प्रसिद श्टार्ट होगे आपके प्रयाक्तरस्थी तो बहुत पूचा जाता है अरिशेर जो है ये हो जाएंगे प्रयाक्तरस्थी के रचईता महुरे बंस का संस्थापक, चंद्रकुप्त महुरे सभी जानते हैं खुतुपुती नायवक ने सासन काल में किंदो मस्जिद का निर्माड कराया एक कुवत इसलाम हो जाएगा, एक अड़ाई दिन का जोपला हो जाएगा और सल्तनक काल में राज का सरवोच अधिकारी या पता अधिकारी कौन होता था तो सुल्तान होता था, यह जान लखेगा अगला है हिम नदियों के अपर्दन से जो वी आकार की गाटी है सुर्या भिताः किसे कहते हैं, तो सूर्द से आने वाली एक उसमा जो वाता वराण द्वारा सोपली होता है उसे हम सुर्या भिताः क्यों होता है, तो सबी नाजरिकों के अधिकार गुरूब में परिवासित किया है अर्थवस्ताओं का बर्गी कर परंगरूप से कि यतliche ह दया है और प्रजोरिक अर्थ को पहले पार बदाई थी इंडीका है तरती बॉध इसके सासंकाल में हुआ था तो आशोप के सासंकाल में हुआ था इसमें सब को सुटल चार संगीती है कोई भी पूछी जा सकती है कि कहां-कॉन अगला आप नगाया था चंदेल राजाओने कराया था मंदिर से रिलेक्ट आपके सूपरट में बहुत कुछन पूछे जाते हैं यह पूछे जा सकते हैं पर आप तो डीलट के लेवल पर दे रहें तो अभी से याद रख्या आगे काम आएगा अगला है राजपूत कालीन प भारत के प्रिशित मंदिर पर 17 बार आक्रमन किया था वह सोमनात मंदिर अगला सब्सक्राइब राज यह की आए के दो साधन तो पूसर जो है वह मुस्लिम से लिया जाने वाला कर होता था तो तोटल चार भागों में डिवाइट किया गया तो मैंने पिछले वाले पार्ट मे परत्से नाधी सब्सक्राइब का वेगंगे मैंने चंद्रमा पानी का ऊपर उपड़ने की क्रिया को क्या कहते हैं शुआ नीचे जिनने की क्रिया को भाटा कहते हैं और बाकी इसमें एक्जांपल जो दिखा है वो भी आप पर सकते हैं अगला है सविधान सभा की प्रारूप समीधी क्या देख तो डॉक्टर भी आरम बेट कर अगला है भारती नागरिक जोयम के किनी तो मूल अधिकारों के नाम जीवित रहने का अधिकार मैंने बताये थे 2017 का दूती बार के पेपर में जो कोशन आया था वही 2019 के बर्धम बाद में भी आया तो देखिए प्रीवियस यार आपको एकदम रट लीजेगा एक ना एक प्रस्न तो आपको रिपीट देखने को हर बार मिली जाता है अगला है भारत महरित करांती के जनक अगला है स्वामी नातन अर्ट्ववस्ता की मूद समस्या है कि एक तो अस्रीमित आवशकता है और एक सीमित साधन है दोनों यह एक दूसरे के अपोजिट है अगला है सल्टन नकाल का अंतिव सुल्तान तो इब्राहिम लोधी था इसी को तो बाबर ने हराया था और उसके किस धर्म को राज्जा सरे प्रदान किया था तो बहुत धर्म को प्रदान किया था अगला है अजन्ता वर्तमान गुफा भारत के किस राज में है तो महराश्य के औरंगाबाद जिले में है अजन्ता गुफाएं सण 1983 से युनेस्कों की विष्व धरोहर इसकल में भी है सब्सक्राइब करते हैं और यहीं हमारे सबसे आकरी तक लाज तक होंगे वीडियो को आपके इतने अच्छे ची मैं आप प्रक्टिस करा रहा हूं तो आप सभी का एक लाइक तो वीडियो को बनता ही है और चैनल पना है हो तो सब्सक्राइब करके भी अवश्यूर दिएगा आगे आने वाला कोई वीडियो आपसे मिस्पिल भी ना वह बात करते हैं प्रस्ट की हर स्कालीन तो सिक्षा केंद्रों के नाम विश्विद्ध आला और तक्स तिला विश्विद्ध आला जो आप लेख सकते हैं किस अक्षांस रेखा को भूमत रेखा का आ जाता है तो जी पूछा फॉचा गया जब किसी स्थान की दिन पृदिन की वायुमन्य परिवर्धन को जलवायु कहते हैं तुसरे सब्सक्याइज में क्या कहेंगे मौसम अल्वकालिक होता है वायुमन्य दसा को तरसाता है और जलवायु दोनों के तत्व तापमान वयुदाव वयमंदल के सबसे निचली परद क्यों ऑपकी जोने लिए विसके सबसे कहा है है महासागरी गर्थ dhro और बहुत इग्रा आज यह वहां सबसे कहा क्या आज खरते हैं यह दिखा लिखता है मैरियाना दियू अगला मूल अधिकारों को किन परिस्विटी में श्विट किया जा सकता है तो आपात कालिन अनुछे 221 को छोड़कर सेश अधिकारों को किसी भी राजपती के आदेश वारा आज साही वुक से निलब्वित किया जा सकता है आधिकार स्वेट स्वेट सब्सक्राइब कर्या सब्सक्राइब इसको लगे मैं थोड़ा इतना स्पीड में तू चलनाओ उच्छा प्रस्णों से जादा हो और कम समें में ज्यादा आपकी पुस्तकों प्रस्ता है में आपको पढ़ना हो तो वहीं से आप पढ़ लें मैं आप फ्रीड में सीलें चलना हो अगला बोगता सब्धाटिनियम का पारस हुआ था आंगर उट्धिन विडियों गृषण के नाम से लिक चिंट अर्थविवस्ता को पूछा गया तो जिस अर्थविवस्ता ने विकार के उस्चितम आनम को प्राप प्राव्स्ता के नाम से जानते हैं, अब आपका इस वीडियो के लिए आपको बताना है भारत की सबसे बड़ी नती जो है वो कौन सी है, ऑप्शन मैं रहा हूँ आपको भारत की सबसे बड़ी पताना है सभी लोग अपना अंसर वीडियो के मेन कमेंड में टाइप करके बताईगा देखते हैं कितने लोग सही बताते हैं इसी के साथ हमारे आज का पार समावत होता है आज पूर में इतना ही वीडियो पसंद आया हो तो लाइप अवस्कार पर तो सब्सक्राइब कीजिए झाल झाल झाल